वेल्कम स्वागता आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टेडी स्किल सक्सेस पर तो फ्रेंड्स कल हमने किया था लाइव फिजिक्स का एक कम्प्लीट टेस्ट जिसमें हम हमारे थे 45 questions 180 marks के तो आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं लाइव अटेंप्ट कम्प् को नहीं बताऊंगा 45 questions को आपको attempt करना है लास्ट में आपको इन सभी questions की answer की मिल जाएगी उन answer की को match करके आपको comment करना है कि आपकी कितने numbers total 180 marks में से कितने number जो हो आपने गिन किये है ठीक है तो एक pen और एक copy अपने पास रखके बैठिये जो भी आपका answer रहता है उसे number wise serial wise इसे note करते रहे है ताकि आखिर में आप इन questions को match कर सके तो शुरू करते हैं आज का अपना complete biology का एक test जिसका पहला question यह रहा आप जल्दी से attempt कीजिए आपको एक particular time मिलेगा इस question के लिए question कुछ इस परकार है कि the solid liner cytoskeleton elements having a diameter of 6 mm and made up of a single type of monomer are known as A. microfilaments, B. intermediate filaments, C. laminous and D. microtubeless तो correct answer बताना है कि क्या correct answer इसका हो सकता है आप सभी को biology के questions है तो 10-15 minutes enough होंगे यह question के लिए ठीक है time over next question तो अपना next question कुछ इस परकार है कि enzymes involved in transfer of electrons belong to A, B, C, A, D. कौन सा answer सही हो सकता है comment भी कर सकते हैं साथ की साथ answer और वीडियो को like and वीडियो को share जरूर कर दीजिए अपने दोस्तों अपने relative के साथ चाक कि वो भी हमा ज़्यादा से ज़्यादा इस session के साथ जुट सके और session का जो benefit है वो ले सके ऐसे ही आगे कि जो sessions है वो आप सभी के लिए लाते रहेंगे रोज शाम इसी समया पर आपको live test यह मिलने वाला है ठीक है तो जल्दी से attempt किजिए आज time over this question के लिए next question water potential of pure water and its solution are 0 to 1 0 and 1 0 and 0 0 and more than 1 and 0 and less than 0 what is the answer in this particular question जल्दी answer कीजिए friends biology में जितना समय कम लगे उतना हम में समय बचाना है ताकि इस time को हम chemistry और physics को दे सके ठीक है next question देखती है यह आपना next question थोड़ा lengthy questions तो इसको मैं रोक के रखूंगा आपको बताना है कि how many functions are among होंगा perform by calcium तो कितने functions है जो की perform करते हैं बाइक के लिए तो अराम से पढ़िए इस question को और इस question का जो है वो answer आप अपने copy में या फिर अपने register में note कर लीजे ताकि last में जो आपको answer की मिले उससे आप इन questions को match कर पाएं टोटल 45 questions रहने वाले है complete biology का test रहने वाला है वैसे biology के 90 questions पूछे जाते हैं 45 questions मैं आपको कल प्रवाइड कर वाद दूँगा ठीक है शायद enough होगा इसके लिए time चलिए next question पर चलते हैं next question इस परकार है कि select the incorrect pair आपको इस में से incorrect जो गलत pair है वो चूज करनी है कि कौन सी है ABCD में से उमीद करता हूँ enough होगा time अगर friends आपको time कुछ ज़्यादा चाहिए तो आप comment box में comment करके बताते रही है कि अगर आपको time थोड़ा ज़्यादा लग रहा है तो आप इसको मैं थोड़ा आपको time ज़्यादा देते हैं लेकिन biology के questions है तो time ज़्यादा नहीं लगना चाहिए next question in c4 planets malic acid performed in ABCD कौन सा अलोगा जल्दी से answer कीजिए आप comments कर सकते हैं अपने register में register में note तो आपको करना ही है साथ में आपको time बचता है तो आप comment भी कर सकते हैं ठीक है नोट जुरूर करिए ताकि आपको last में पता चले कि आपकी biology में performance जो है वह वाकी students के respect में कितनी रहती ह है ठीक है next question देखते है next है in photosynthesis light independent reaction take place in in photosynthesis light independent reaction take place in a b c d what is the answer in this particular question जल्दी जल्दी answer करेंगे friends late नहीं करेंगे easy questions हैं ज्यादा questions lengthy भी नहीं है थोड़े lengthy questions मिलेंगे वो आपको आगे मिलेंगे अब भी के लिए थोड़े easy रखेगे हैं questions स्टार्टिंग में जो स्टार्टर है वो आपको easy दिया गया है ठीक है देखिए next question देखते हैं which of the following step of crabs cycle is a diker voxylation step ठीक है चलिए next question पर गेंगे next question पर चलते हैं इसके लिए time enough है next question coconut milk contents और friends मैं आप सभी को बताना चाता हूं कोविड-19 ये ऐसे की करोना वाइरस का खत्रा काफी बढ़ चुका है अपने बारत में भी इसने अपनी जो बाहें फेलानी शुरू कर दी है तो आप अपने मूँ को अपने मास्क से डख के रखिए बार बार sanitizer यूज कीजिए अपने हातों को बार बार sanitizer से sanitize कीजिए और जो बाकी आपके जो भी रिलेटिव्स है जो भी अपने फ्रेंड्स वगएरा है उनसे थोड़ी दूरी बनाके रखिए ठीक है ठीक है दूरी बनाके रखिए और अपने आसपड़ोस को भी संचेत करिए इस को लेकर आप सभी देख रहे हैं कि चाइना इटली एंड अमेरिका भी अभी इसकी चपेट में आना शुरू हो गया है वापे काफी हालाद जो है वो खराब चल रहे है तो बारत में ऐसा ना हो जो 21 days का lockdown किया गया है उसको आप सविदान अप पूरवक सुरक्षिर तरीके से उसको पालन कीजिए गर पे रहे है अराम से अपनी study को गेन कीजिए ठीक है इसका question हो गया इसा answer हो गया इसका next question पर चलते हैं next match the columns match the columns आपके काफी पूचे जाते हैं तो मैंने 2-3 questions match the columns के भी रखे हैं कल physics का test हुआ था उसका भी मैंने रखा है हाँ physics का अगर आपने test attempt नहीं किया है तो description में उस test का आपको link मिल जाएगा या फिर उपर i button पर उसका link आ रहा होगा तो वहां जाकर भी आपको वो test मिल जाएगा तो वो test जिरूर attempt कीजिएगा match the columns है तो आप जल्दी से इसका answer करेंगे इन इन फोगा फ्रेंट टाइम नेक्स्ट बेगें नेक्स्ट पर मुव करते हैं तेकिए नेक्स्ट कोश्टन सीट फोर्मेशन विदाउट फर्टिलाजेशन इन फॉल्विंग प्लांट्स इन्वल्विंग्स इन प्रोसेस ओफ बडिंग्स स्टोमेटिक हाइड्रोबिडेशन एपोमिक्स एंपिमिक्स वाट इस दा आंस्वर प्लैन आंस्वर प्लीज आंस्वर अंस्वर एबी सीडी नेक्स्ट पर मुव करते हैं नेक्स्ट एड्वांटेज ओफ क्लेस्टोगामेज इस फाइदे बताने है आपको क्लेस्टोगामेज के ठीक है नेक्स्ट कोशन पर मुव करते हैं नेक्स्ट एड्वांटेज एक्सप्रेस इट्सेल्फ इन बोथ होमोग जाइगर्स एंड हेट्रोजाइगर्स कंडिशन्स इस कॉल्ड तो क्या बोलेंगे इनको यह बताना है जल्दी से आंस्वर कीजिए फ्रेंट्सिस क्वेश गुरुप स्टेडी के लिए तो हमने աिस्क्रिप्षिन में वोड्ग्रूप का लिंक दे दिया अगर आप गल्स है तो ग석स्ट के लिए मैंने वोट्सप नंबर दिया उसपर आपको मेंसेज्ज करना है करने करना है आप अप Наप्लिकेशन और ये संड सकते हैं और रेक आ एड़ होने के लिए तो इस गुर्ट में आप एड़ हो सकते हैं ठीक है डिस्क्रिप्शन में उसके डिटेल्स आपको मिल जाएगी नेक्स्ट कुश्चन में मूव करते हैं इन अक्रोस बिट्विन यलो राउन वाई वाई यारार और प्यूर ब्रीदिंग प्याप्लांट्स हैं ग्रीन विर्केंड फाइंड आउट तो टोटल सीद्स प्लांट्स हैं यलो कलर इन एफ टू जेनरेशन इफ टोटल नंबर ऑफ सीद्स फ्रॉम आर 16 की इज़ी क्वेशन है जल्दी सांस्वर किजी इस पर्टिकिलेटे क्रीशन का थेश प्otzाइच Can a photograph कि इंस रहने वाले ठीक है नेक्स्ट कोईशन पर मुव करते हैं ओकेजिनली एस सिंगल जीन में कंट्रोल मोर देन वन फेनोटाइप्स दिस फिनोमियन इस कॉल्ड मल्टिपल एलिलिज्म क्या आंसर होगा जल्दी से आंसर किजिए चलिए नेक्स्ट पर चलते हैं रस्टीज कोड़ रस्टीज कोज़ड़ रस्टीज कोज़ड़ वाई ठीक है इनफ है ताइम नेक्स्ट कलते हैं नेक्स्ट है हाव मेनी ओफ फॉल्लविंग हैब क्लोरोफिल ए एंड सी डाइटमस क्लोरिला फ्यूकोस फॉर्फ्रिया डिक्टियोटा एक्टोफरापस ग्रैसिलेरिया वाट इस दा आंस्वर इन दिस पर्टिकुलर क्वेस्ट्ट जल्दी से आंस्वर करेंगे ए बी सी और डी क्या आंस्वर हो सकता है वह आप देखिए ठीक है नेक्स्ट पर चलते हैं नेक्स्ट वी चार हेट्रो स्पोर्ट्स ठीक है नेक्स्ट पर मुव करते हैं रीड़ दा फॉलोविंग स्टेट्मेंट ए एंड एंड आंस्वर दा आपको जो फॉलोविंग स्टेट्मेंट्स दी हुई है ए से ए तक वह पढ़नी है और आंस्वर देना है कि हाव मैनी ओफ द अबाव स्टेट्मेंट्स आर करेक्ट इनमें से कौन-कौन सी स्टेट्मेंट्स कितनी स्टेट्मेंट्स करेक्ट है वह आपको बताना है वन टू इंकरेक्ट को लेकर क्यूंकि इतना ज्यादा स्ट्रेस होता है कि वो करेक्ट और इंकरेक्ट को ध्यान से नहीं पढ़ते तो आपको ध्यान से पढ़ना है कि इसमें आपको करेक्ट पूचा है या फिर इंकरेक्ट पूचा है ठीक है इसमें आपको करेक्ट पूचा है तो इंक्रेक्ट लगा के आ जाते हैं और आपको पता है कि नीट जैसे एक्जामिनेशन में एक एक नंबर अपना काफ़ी ज्यादा मैतव रखता है ठीक है हो गया होगा ये question आपसे next question पर move करते हैं next है O2 is mainly transported as a while CO2 is mainly transported as B when CO2 combines with hemoglobin it forms C when hemoglobin combines with CO D is formed selected the incorrect 1 incorrect अब ये पहले correct का था अब में incorrect है आपको इंक्रेक्ट चूज करना है कि कौन सा इसमें particular एक जो है वो इनकरेक्ट होगा ठीक है जल्दी से answer कीजिए I am betting for your answer ठीक है इनफ होगा time चले next question पर है चलिए next question में मूव करते हैं green glands are formed in cockroaches प्रैवन्स अ देखे काफी लंबा बर्ड है मां नहीं अच्छे से रीड कर पाऊंगा तो आप खुद रीड कर लीजिए ठीक है नेक्स्ट question पर मूव करते हैं नेक्स्ट है chromosomes crying centromines at one and is answer दीजिए जल्दी से फ्रेंट से इस question का जल्दी सांस्वर करेंगे चलिए इनफ होगा इतना time next question पर मूव करते हैं which one does not differ in equally and clamidomans cell well, cell membranes, ribosomes and chromosomes organization चलिए नेक्स्ट पर मूव करते हैं के हम value of enzyme is subtract concentration at चलिए इनफ होगा next पर चलते हैं identify the stage when homologs crymosomes separate but sister chromatids remains associated metafase 1, anaphase 1, metafase 2 and anaphase 2 इन में से कौन सा आपका अंस्वर जो है वो होगा वो आप सभी को बताना है जब आप इस टेस्ट को attempt करें वैसे डेली आपको live test मिलने वाला है तो जब भी आप इस टेस्ट को attempt करें तो उस तरह का आपका रियक्शन होना चाहिए जैसे आप examination hall में बैठे हैं अगर आप practice भी examination hall की तरह ही करेंगे तो आप जिस वक्त need का examination देने जाएंगे तब अपना उस time आप इतना stress जो है वो feel नहीं करेंगे जितना other students जो है वो करते हैं ठीक है तो जब आप test attempt करें तो बीच में test को ना छोड़े अगर आप एक बार attempt करने बैठ तो आप उसको पूरा attempt कीजिए या तो फिर उसको शुरू से ही छोड़ दीजिए attempt ही ना कीजिए अगर आप attempt करने बैठ गए तो शुरू से लेके end तक उस test को attempt कीजिए ठीक है next solution भी move करते है next select the incorrect statement from the following अब incorrect statement आपको बतानी है कि कौन सी होगी जल्दी से answer कीजिए गुड़ गुड़ सभी students अच्छे कर रहे हैं मैं देखना हूँ काफी students के answer आ रहे हैं ठीक है next करते हैं next which interaction shows covulation सोरी कोई वॉलीशन ठीक है easy था question next पर move करें चले next पर चली next question पर चलते हैं climax community is in a state of climax community is in a state of क्या answer होगा इस question का जल्दी सा answer करेंगे चलिए next question पर move करते हैं इस question के लिए आपका जो इतना time दिया है वो enough होगा तो next question देखते हैं next question इस परकार है कि tRNA is paired of two mRNA by its tRNA is paired to mRNA by its ए फर्स्ट लूप सेकिंड लूप तर्ड लूप और फिर फॉर्थ लूप क्या answer होगा जल्दी सा answer करेंगे सभी students इस question का चलिए चलिए enough होगा time next question पर move करते हैं next इस परका है कि VNTR belongs to the class of satellite DNA referred to as micro satellite DNA, mini satellite DNA, macro satellite DNA या फिर repetitive DNA क्या answer होगा इस particular question का वह आप बताएंगे चलिए enough होगा time next question देखते हैं नेक्त है कि resistance to yellow mossy virus in behind was transferred from a wild species and resulted in new variety of a isculents called golden क्रांती, sonalika, IR8 या फिर परवानी क्रांती क्या इसका answer हो सकता है जल्दी से students answer करेंगे ज्यादा questions नहीं बचे है 135 total questions है 90 to 135 थे यानि की total 45 questions है ठीक है यह पूरा का पूरा एक test है complete test है नीट का जिसमें से मैं आपको physics करवा चुका हूँ, biology का half part चल रहा है, biology का next half part आपको मिल जाएगा और आपकी chemistry बची है शिर्फ यह दो वीडियो बचे हैं, एक test के अपने चार वीडियो करेंगे तो दो वीडियो बचे हैं वो भी आपको कल और परसों वीडियो उसकी भी मिल जाएगी, एक वीडियो से अल्रेडी अप्लोड इट है, नीचे description में उसका लिंक है, वान से जाके उस वीडियो को आ करेक्ट करता है, जैसे B, RBC, C, Acidophils, A, Platyletus, and D, Monocytes, तो कौन सा करेक्ट है आपको बताना है, ठीक है, इनफ होगा, नेक्स वीडियो करते हैं, नेक्स आपका फिर से आगया, एक match the columns, तो इसके लिए मैं थोड़ा आपको ज़्यादा टाइम दूंगा, 15 से 20 सेकंड, तो match the columns आपको correct करना है, और इन questions के लिए practice भी काफी ज़्यादा करने है, क्योंकि ये questions काफी ज़्यादा पूछे जाते हैं, और कोशिश करने है कि आप तुके ना लगाए, जो आपको question आता है, उसको करें, बाकी questions को skip करते जाएं, ठीक है, चलिए, correct कीजिए इस question को, क्या answer होग होगा, वो आप बता सकते हैं, 10 से 15 सेकंड, answer please, ठीक है, इनफ होगा, इस question के लिए time, next question में move करें, चलिए, next question देखते हैं, read the following and choose the incorrect statement, आपको incorrect statement जो है, वो चूज करनी है, सभी statements को follow करना है, और उनमें से incorrect statements है, उसको आपको चूज करना है, वो answer होगा आपका, ठीक है, तो जल्दी से answer कीजिए इस question का, थोड़े question बचे हैं, 9 से 10 questions आपके बचे हुए हैं, तो उनको भी कर लेते हैं, जल्दी जल्दी इसका answer कीजिए, ठीक है, next देखते हैं, next ता, the restrictions, enzyme responsible for the cleavage of following sequences, यह आपका question है, जल्दी से इस questions का answer करेंगे, सभी students, लेकि इस session को ज़्यादा ज़्यादा share कर दीजेगा, तकि ज़्यादा ज़्यादा students जो है, वो इस session से जूड़ सके, रोजाना आपको इसी time पे यह live test जो है, वो मिलने वाला है, तो इसको attempt कीजिए, और बाकि students के respect में, आपकी क्या performance है, कितनी आपकी त्यारी हुई है, उसका आप यहाँ पे पता लगा सकते हैं, तो जितने आपने number gain किये है, negative marking काट के, one fourth negative marking है, जितना आपका जो भी scenario रहता है, उसको follow करते हुए, आप इसके जो जितने भी आपने marks gain की है, आप लास्ट में comment करेंगे, ठीक है, next question पर move करते हैं, select the incorrect information about it, incorrect statement जो है, वो आपको select करनी है, friends, एक दो match the columns, एक incorrect और correct statements, यह questions काफी ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो जहां पर भी, आपको biology, chemistry या physics के इस तरह के कुछ questions बने, तो उनको read जरूर कीजिएगा, क्योंकि यह questions काफी ज़्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है, चलिए next question देखें, यह थोड़ा और time, चलिए 5 second मैं आपको और देता हूँ इस question के लिए, क्योंकि question lengthy है, ठीक है, next question देखें करते हैं, एक से दो मैं, साथ से आठ मैं, एक से दो सेंटिमीटर, या फिर साथ से आठ सेंटिमीटर, ठीक है, इनफ है time, next question देखें, abdomen of females, frogs swells in breeding season because, प्रोटीन इन कोड़िट बाइ, जीन विचीज एक स्पेस्ट इन है ट्रोलोजर से होस्टीज, क्या आंसर होगा इस प्रेटिकुलर क्वेस्टिन का, वो आपको बताना है, ठीक है, next question में मुख करते हैं, observe the diagram and choose the incorrect statement, आपको diagram देखना है और diagram के बिहाब पे, आपको choose करना है incorrect statement को, फर्स्ट है A and B are result of same adaptive radiation, फर्स्ट है D and E are result of same adaptive radiation, फर्स्ट है आपका B and D are shows convergent evolution, जो फोर्थ है वो है A and E have involved from different adaptive radiation, तो क्या इसका answer होगा वो आपको बताना है, ठीक है, next देखते हैं, consider the following statement and which of the above statements are correct, तो कितनी statements correct है वो आपको बताना है, 1 and 2, 1 and 3, 2 and 3 and 1, 2 and 3, total 3 statements हैं, तो इनको consider कीजिए और इनको follow करके यह बताना है कि कुण कौन सी statements आपकी correct है, ठीक है next देखते हैं, next आपका regulators are also called, regulators are also called, and इसके बाद आपका last question रहने वाल है, आज के session का, क्योंकि 44 questions अपने attempt कर चुके हैं, 45th questions जो है आपका last question रहेगा, और इस पूरे session में, मैंने आपको complete biology का एक, sorry complete है रहा है, half biology का test attempt कियोंको भी biology के 90 questions पूचे जाते हैं, ठीक है, यह last question देख लीजे, answer कीजिए, तो जो भी answer होगा, वो आप note कर लीजे, और आप मैं आपको show करने वाला हूँ, इस पूरे session की answer की, तो आपको क्या रखना है, जैसे मैं answer की show करूँ, उसका आप screenshot लेंगे, क्योंकि वीडियो लाइच चर रहा है, तो वीडियो को pause कर लीजे, या फिर आप screenshot लेके रख लीजे, और जितने भी आपके questions attempt किये हैं, आपने वो, और कितने questions आपने wrong किये हैं, कितने को right किये हैं, वो लिखना है, और साथ में आपको लिखना है, कि आपने कितने number gain किये हैं, इस particular test में, ठीक है, और बाकि आपको ऐसे ही, chemistry, physics और bio के, जो test है, वो आपको इस channel पर मिलते रहेंगे, तो सबसे पहले तो channel को subscribe नहीं किया, channel पर नहीं हो, तो subscribe करके, bell icon को press कर लीजे, ताकि जैसे ही questions की, या फिर other need or medicals related information की, जो information है, वो upload की जाए, तो उसके notifications आप सभी को मिल सके, ठीक है friends, तो ये आज की आपकी answer की रहने वाली है, इस पूरे session की, तो answer की का आप screenshot ले लिजे, और check कीजे कि आपके कितने questions correct है, ठीक है, तो ये आज का पूरा का पूरा session था, उमीद करता हूँ, आज का पूरा session आप सभी को पसंद आया होगा, पसंद आया तो वीडियो को like and share जरूर कर लीजेगा, और physicist का अगर आपने test नहीं देखा है, तो physicist का जरूर test देजीजेगा, ठीक है, वो भी आपके 45 questions थे, 180 marks के, तो आज का session आज यहीं पर खतम करते हैं, मिलते हैं next session में, important information and important questions के साथ, next आपको biology का ही चाहिए, या फिर chemistry का upload करूँ, वो आप comment करके जरूर बताइएगा, ठीक है friends, मिलते हैं next video में, तब तक के लिए good luck and have a nice day.